मैं प्रारब्द हूँ मनुष्य की सम्वेदनाएं क्षणिक होती हैं घनिष्ट मित्रता में भी वैमनस्य बिना अनुमती के प्रवेश कर जाता है दो प्रेमी जो एक दूसरे हेतु प्राण त्याग देने की बाते करते हैं वे एक दूसरे के बिना किसी और माध्यम से सुख में जीवन व्यतीत करने लगते हैं यदि ऐसा ना होता तो जहनती के साथ आचारे शुक्र के जीवन का भी अन्त हो चुका होता और आज इंद्र आचारे शुक्र से अपनी शतुरता भूल कर उन्हें अपने जमाता का प्रेम देने लगते किन्तु संवेदनाय तो होती ही छड़िक हैं अतीत में दिये गए वचन या ली गई सौगंध से उनका कैसा संबंद नश्वर जीवन की छड़ भंगुर संवेदनाओं का ही प्रभाव है कि एक और जहां देवराज इंद्र दैत्यों और शुक्राचारे को नश्ट करने की युक्ति सोच रहे हैं वहीं दूसरी और महराज विरिश परवा अपनी विजय को साश्वत करने का उपाय डूण रहे हैं देवराज, दुखत समरित्यों को विस्तराना ही बहतर है मैं आपके लिए सोम्रेस तब हुआ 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 है का कारण मैं नहीं गुरुवर विरश्पति है वो इसी सोम्रस और यवन सुख में लिप्त रहते हैं अपने ही अग्रजुतत्य के पतनी ममता के यवन में उल्चे हुए उनके चच्छों अब ध्यान में मगन नहीं होते हैं पुरोहित का धर्म भूलकर वो काम माया में विलुप्त हो चुके हैं ऐसे हैं हमारे पुरोहित को रुषकत आचारय पाठ तपस्या के भंटार हमारे जमाता शुक्राचार्य अपनी संजीमनी विद्या से हर मरे हुए दैने को को पुन जीवित कर देते हैं इस है अब पुत्री के पानी करेन के भी सवापृति नहीं दे वो आपको प्रीय नहीं थे अब आप उनके गुनघान कर रहे हैं जमाता के रोप में वो हमें प्रीय नहीं थे पृरंत पुरोहित के रोप में वो हमारे व्रहश्पत से श्रेश्ट है भाउथ दूचे है पुरय्युद है देवों के वज़े योडे खश्रिय, ब्रह्म, तुल्य, आचारे शुक्र को ही जाता है। ही सहिस्तराक्ष देवराद, इस समय आपको शत्रूं का गुंगान करना शुबा नहीं देता। आप अपने महामाया का विस्तार करें। नैन में भरे हुए पराजय के नश्रूं को बहजाने दो। कि एक पार ये लेक्त हो जाएंगे तो उनमें उबलते हुए रक्त के अंकारे भरूंगा। तो गलत होगा उस्तुपका अचाहरे खो। एड़ते अप लोग शूरवीर हो और शूरवीर रण में विजे पराप करते ही ही तुछ अपनी विजे पर। इतना भीमान नहीं करना चाहिए हमें विलासिता से दूर रहना चाहिए हम दैत्यों का अपना एक भव्य गवपून और महान काल रहा है हम हिर्णय कश्यकू प्रहलाद और विरोचन के वंशज है हमें अपनी धरोवर को वही मान देना है जो कभी था हम सरस्रेस्ट बने महा हम ऐसे बने हम ऐसे बने कि यक्ष गंधर्व किन्नर और मनुष्य यहां तक की देवता भी सुप ने देखें दैत्ये बनने का हम शरीर से तो हमर हैं हम प्रित्पे आत्मा और विचार से भी अमर बने तब ही आने वाली पीडियां हमें पूजेंगे देव पूज हम आपकी बातों के एक एक शब्त का ध्यान कि और उन्हें आपका आदेश तमझ करें का पालन भी करें अब मुझे आक्या दीचे गुर्देव आपका कल्यान हो माराज चमा जाता हूँ गुर्देव मैं मूल तथ्य तो भूली गया वो क्या महान हिरनक श्यपू के सम्मान में जो शौरे पुरुसकार परम ग्यानी और श्री विश्नुभग महाराज पहलाद ने शुरू किये थे कल उनका वार्शिक वित्रन समारो है और मेरी मंत्री परिशत के इच्छा है कि इस बार ये कारिण आपके हातों समपर दिया अरे गुर्देव आपको शंभां सम्मान समारों में आना ही होगा नहीं माहराज मुझे शंभा संभान समारों से दोरी रखिए ये मेरी और सभी दैत्यों की विन्टी है इस बार गुर्देव को विशेश तम्मान दिया जी इस बार देव और द्यत्यों के युद्ध में द्यत्यों ने एहतियासिक विजय प्राप्त हुआ ये हमारे असुरों की वीरता, बहादुरी और बलीदान के कारण संभव हुआ है महाराजी गुर्देव आपकी बात पूर कि इसलिए आप मेरी विंत 취 स्विकार कर लीजे और इस प्रभन्ड के नायक को इस दरहा करमत प्रातना करना शोबा नहीं देता माराज यग मैं महाराज की की विंती और प्रजा की आग्या को श्रढ़ार्य करता हूँ धन्यवाद गुर्देव धन्याध मेरा जीवन असुर सिवा के प्रतिस अमर्पित है महाराज अब हमें आग्या दीजे गुर्देव अरे महाराज अकेले ही जाएंगे राज कुमारी सरमिष्ठा को साथ लेकर नहीं जाएंगे मेरी सरमिष्ठा मेरी कहा रही गुर्देव आपकी पुत्री ने ऐसी मोहनी डाल दी है कि बस दिन गात देव्यानी के नाम की ही माला जबती रहती है बस उसी के ही गुडगान करती रहती यही तो देव की भी दशा है वो भी सर्मिष्ठा को अपना परिवार, मित्र, शत्रू, सब समस्ती पिता स्री इश्वर इन दोनों बालिकाओं के प्रेम की धारा यू ही भादता रहे गुर्देव, मुझे तो लगता इन दोनों का विवा एक ही राजकुमार के साथ करना होगा अनिधा ये दोनों अपने अपने परिवार के साथ रहनी पाएंगी दोनों के परिवेश अलग-अलग है महाराज राजकुमारी सरमिस्था के लिए कोई राजपुत्र चाहिए और मेरी देव के लिए कोई रिशी कुमार आपका घथान कत्य है गुर्जेव पिताश्री हाँ पुत्री, बोलो जैसे देव अपने पिताश्री से विवहार करती है वैसा विवहार हम आपके साथ क्यों नहीं कर पाते अजवा अरे राजकन्या सरमिस्था देव मेरी पुत्री नहीं है अर्थाद ये मेरी पुत्री नहीं नानी है नानी कभी ये मुझे अपना गुरू कभी अपना सखा और कभी-कभी तो अपना शक्त्रू भी समझती है क्यों? रशी कन्यादेव अरे महाराज, अब इनकी बातों पर ना जाए और पिता श्री आप मेरी प्रशंता कर रहे हैं यालोचना मेरी सखी सरमिष्ठा को जाने दीजिए तब मैं आपसे पूछती हूँ अरे मेरे पिता कभी कहीं आप तो नहीं आ गए मेरी देव में अच्छा गुर्देव अब मुझे वा सरमिष्ठा को आख्या दीजिए आईश्मतिभाव शम्मू, पत्र लेखा को मेरे प्रेम देना और अपनी मातार्ष्टिकों में अप्रणाव आप भी पत्र लेखकर गुर्देव के पास भेजना देखा महराज अब मुझे आपके राज्य के सेवा छोड़कर इनका पत्रवाहक बनना पड़ेगा पितास्त्री, देव ने मुझे बहुत सारे कारिय शिखा दिया है आप महल चलिये, मैं आपको सब बता देती हूँ गुर्देव, अब तो जाना ही होगा आक्या दीचे ठीक है महराजी उत्री शर्मिस्था तुम्हे शीगर अपने महल पहुचे लेगा महरानी जी, एक प्रश्न पूछूँ, आप रुष्ट तो नहीं हो जाएंगी प्रश्न से पहले ही रुष्ट होने का संधे अर्थार तुमारे विचारों में नहीं नहीं महरानी जी, शमा कीजी मैं तो बस अपनी राजकुमारी के विशे में कुछ पूछना चाहती थी मेरी पुत्री स्रमिस्था के विशे में अच्छा बताओ, मन की उद्गार व्यक्त करो अपनी राजकुमारी जी का पालं कोशन तो राज के ठाटबाट के साथ हो रहा है फिर वो अधिक समय गुरुदेव शुक्राचारे के आश्रम देव्यानी के साथ क्यों व्यतीत करती है माया, तुम्हारे विचारों में हमें इर्शा की गंदारे शमा महारानी जी, शमा देव्यानी और समिस्ठा दो शरीर एक प्रांट जैसी ही जुड़वा भेनों की भाती है देव्यानी की संगत में मेरी पुत्रे समिस्ठा भी आदर्श पुत्री का उधाराण बनेगी इनकी मितरता यूगो यूगो तक समृती पर जीवित रहेगी महारानी की जै हो आओ मृदुला, क्या समाचार लाई हो? महारानी जी, महाराज राज कुमारी समिस्ठा के साथ महल में पधार रहे हैं अरे वा, आगे को लो देव्यानी के मितरता, उसका स्नेह नश्यत है और गुर्नी का, उसकी सेवा तो बिल्कुल निश्वार्थ है गुर्नी का बहुता नहीं कहानिया सुना कर मेरा मने रंजन करते रहती है और देव्यानी? देव्यानी की तो हर बात रोचक होती है और खिक्षा प्रति अच्छा देव्यानी को वेदों की रिचाय भी कंदस्त है और बहुत से उश्दों की जानकारी भी है तो देव्यानी के गुणों का आपको भी लाब मिल रहा है या नहीं हाँ पिताश्री चाहे ग्यान हो या भोचन देव्यानी खुले रुदय से वितरिट करके खाने पर ही विश्वयास रखती है और देव्यानी तो अरे राजकुमारी जी आप यहाँ हो क्यों कोई विशेश का रहे है पत्र लेखा उपमेर खंग के साथ यह द्यान में तब तक हम तनकी स्विश्राम कर लें टेखे हैं में आपके स्विश्राम में बाधा participated पारे मयों ज Boo pumped चलो पकल लिंगा वह में तुम्हें देव्यानी के विश्वय में थे तो य Almost महाराज, की जै हो महाराज, कुछ जल्पान ग्रेहन करेंगे? नहीं पलाहार? नहीं क्या बात है महाराज? भोजन की पती आपकी रूची कम होती जा रही है? हारानी, जब से हमारे जीवन में राजकुमारी सर्मिष्ठा का आगमन हुआ है, फेट भोजन से नहीं, हर्ष्ट से भर जाता है ममता की गौरव ने मेरा स्वास्त भी सदा के लिए ठीक कर दिया अब मुझे किसी आउषदे के अवशकता नहीं है केवल अपने पुत्री की एक मुस्कान के उशकता होती है मेराजकुमारी है कहाँ? वो अपनी सकी पत्र लेखा के साथ महल के उध्यान में है शर्मिस्ठा अपने सहेलियों पर अपना जीवन ने अच्छावर कर सकती है इसका अर्थ ये हुआ कि हमारी पुत्री में मित्रता निभाने का गौर जन्जात है क्यों नहीं महाराज? आपकी पुत्री है उसमें गुनों का भंडार तो होगा ही पत्री के बहाने हमारी प्रसंसा करने का अफसर आप कभी नहीं छोड़ती है महारानी पत्री की सेवा और प्रसंसा पत्ने का धर्म होता है और अधिकार भी तो आप ही बताईए हमें भूख लगेगी कैसे ठीक है महाराज अब आपके प्रसंसा नहीं करेंगे अच्छे ये बताईए गुरू शुक्राचारिये सममान समारो के लिए तैयार हुए नहीं गुरेव ने समवान समहारो के लिए अपनी स्युटकरती प्रादान कर दिया तो फिर समारो भाव्य होगा और देव सबी कैसे विडंबना है महाराज जिसमेच संजीवनी के परियोग से गुरुदेव ने असुरों के जीवन की रक्षा की उन्हें यूद में विजे दिलाई सुम गुरुदेव अपने जीवन का युद हार गए मैं संजीवनी से अपनी जीएंती के पराण नहीं बचा सके ये विडंबना नहीं महाराणी वर्दान की मर्यादा है इसका उलंगन गुरुदेव ने उजे भाय था महाराज कहीं जेंती के मिर्ट्यों का दुख गुरुदेव के साथ आत्म घातना कर दो और वो शिद्र नहीं हो जाए पर इश्वर का प्रेम है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ महाराणी जी आपकी चिंता और आशंका निराधार नहीं थी बडियानी ने समस्या का समःधान कर थै जो इवर्ण जी ने भगवान शिव की तपस्या से ब्राप्त की और दूसरी संजीवनी गुरुपत्नी जैएंती ने देव्यानी के रूप में गुर्देवको दीए देव्यानी संजीवनी का मर्दान? हाँ महाराणी देव्यानी गुर्देव के लिए संजीवनी का मंत्री है इसे देखकर गुर्देव में जीने की दालता पैदा हुए जीवन का उद्देश्य मिला है देव्यानी गुरु शुक्र के ब्राणों को कभी संकट में नहीं पढ़ने देगी वो तो उन्हें सदायव सकारात्मक जीवन के लिए उठसाही तौल अग्रसर करती रहती है सच मुछ महाराज देव्यानी गुरुदेव के लिए संजीवनी ही है महाराज अब आपके पेट में शुदा देवी का आग्मन हो गया हो तो म्रिदूला और माया को आदेश्टू शुदा देवी तो नहीं किन्त वासना देवी आपके संदर मोहिनी का हाथ पकड़कर अवश्ची हमारे मन में आगे कर दो मादा का चारा होगा नहीं कोई बे-चारा होगा gw जिर गए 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 पक्ष में नहीं रहता हूंगे? तो फिर देव दान्वा में यूद् कियों होता है? ये शतृता सदागली में शतृता में क्यों नहीं बदो जाती? परिस्तित्या, अहेंकार और इजी स्वार्प शतृता को जन्म देते हैं ये निंड़े कौन करता है? ये अंकारी कौन है? पताये न, पिता श्रीप देव दान्वा में ही क्यों? शतृता तो परिवार में भी होती है जैसे मेरे प्रापिता महर जी, महर श्री ब्रिगु और आप जैसे मेरे प्रापिता नहीं है तो मित्रता भी नहीं है वो आप ते या आप उन्ते रुष्ट क्यों रहते हैं? वो इस्तिये देव अभी तुमारी आयू इन सब बातों को समझने के लिए नहीं है समझना और समझाना आयू पर नहीं बुद्धी पर निर्बर होता है नाना नानी दादा दादे अन्य हमारे पास क्यों नहीं आते ठीक यही प्रश्णी तभी जैनती ने किया थी क्या मेरी देव में मेरी जैनती आई है इंतु वो तो जन्म देने के बाद भी जीवित कदाचित कदाचित विदादा ने उसे विलम से ही से ही नेरी देव में पुनर स्थापित कर दिया कि अच्छा पिता श्री नहीं पूछूंगी आप से प्रश्ना कभी नहीं पूछूंगी आप मेरे लिए सब कुछ है नहीं है मुझे आपके इंसंबंधों की आवश्यक्ता अच्छा देव एक बात बताओ तुमने शर्मिस्ठा और भुनिका पर क्या तिलिसम किया है वो हर समय तुमारे ही प्रशन साथ करती रहती है तिलिसमा ये मेधिया आपने मुझे कब सिखा तिलिसमा विलिसमा कुछ नहीं बताओ कुर्णिका मेरी पक्की सहे लिए वो हिट्डे की भी बहुत अच्छी है परन्तु कभी कभी मुर्खता दिखाने में तंकोच नहीं करती कुर्णिका ही क्यों तुम्हारी बुद्धिमानी और चतुराए के सांबने कभी कभी मैं भी मुर्ख बन जाता हूँ करते है कर दो कर दो कर दो कर दो कर